हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। एक्सेल की इस टैब सीरीज़ में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे एक्सेल में डेटा टैब के सभी ऑप्शंस के बारे में। होम, इंसर्ट और पेज लेआउट के ऊपर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, तो जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप वो वीडियोस देख सकते हो। तो मेरा नाम है जीतू और बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हो हम एक्सेल पे आ चुके हैं और यहाँ पे हम डेटा टैब में आते हैं और सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पे फ्रॉम एक्सेस। दोस्तों, यहाँ फ्रॉम एक्सेस का मतलब ये है कि हम एक्सेस की कोई भी फाइल अपने एक्सेल में इंपोर्ट करवा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक्सेस पे करता हूँ क्लिक। क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे डेस्कटॉप पे आता हूँ और यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक फाइल बनाई हुई है डेटा टैब के नाम से। इस पर क्लिक करके सिर्फ मैं ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद मुझे यहाँ पे रेफरेंस देना है, जो कि मैंने यहाँ पे पहले नंबर पे दिया है, और ओके करते ही जो भी मेरा एक्सेस का डेटा होगा वो यहाँ पे एक्सेल पे इंपोर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप MS access का डेटा एक्सेल में इंपोर्ट करवा सकते हो। अब बात करते हैं यहाँ पे फ्रॉम वेब की। तो दोस्तों, फ्रॉम वेब की मदद से आप अपनी किसी भी वेबसाइट का डेटा जो है वो एक्सेल पे इंपोर्ट करवा सकते हो। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे फ्रॉम वेब पे करता हूँ क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ एड्रेस पे मैं क्लिक करके जो है इसका एड्रेस डिलीट करता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ अपनी वेबसाइट का नाम जो है teamshiksha.in। यहाँ पे लिखने के बाद मैं यहाँ पे गो पे करता हूँ क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ा टाइम लेगा और इस तरीके से ये पॉपअप आपके सामने आएगा और जब भी ये आपके सामने आए तो आपको इसे यस करना है। तो यहाँ पे मैं इसे यस कर रहा हूँ बार बार जब तक ये आएगा। उसके बाद आप देख सकते हो इस तरीके से जो मेरी वेबसाइट है उसका डेटा यहाँ पे शो हो रहा है। अब मैं ये जो डेटा है वो एक्सेल पे इंपोर्ट करवाना चाहता हूँ, तो इसके लिए मुझे यहाँ पे इंपोर्ट पे करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ से ये फिर मेरे से रेफरेंस मांगेगा। तो अभी ये थोड़ा सा लोड ले रहा है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे ये आ चुकी है रेफरेंस। तो यहाँ पे मैं इस जगह क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद जैसे ही मैं ओके करूँगा तो आप देखोगे कि जो भी मेरी वेबसाइट का डेटा है वो सारा का सारा यहाँ पे एक्सेल पे इंपोर्ट हो जाएगा। थोड़ा सा ये दोबारा टाइम ले रहा है क्योंकि ये नेट से चलता है, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा ये टाइम टेकन करता है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे जो मेरी वेबसाइट का कंटेंट है वो यहाँ पे इस तरीके से शो हो चुका है। तो दोस्तों, फ्रॉम वेब की मदद से आप अपनी वेबसाइट का जो डेटा है या फिर किसी भी वेबसाइट का जो डेटा है वो यहाँ पे इंपोर्ट करवा सकते हो। अब बात करते हैं यहाँ पे फ्रॉम टेक्स्ट की। तो दोस्तों, फ्रॉम टेक्स्ट की मदद से आप किसी भी नोटपैड या वर्डपैड का डेटा यहाँ पे इंपोर्ट करवा सकते हो। अब इसके लिए यहाँ पे मैं फ्रॉम टेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और डेस्कटॉप पे आता हूँ। मैंने ऑलरेडी सैलरी नाम से एक यहाँ पे नोटपैड पे फाइल बनाई हुई है और मैं इसे इंपोर्ट करता हूँ। इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पे डेलिमिटेड और यहाँ पे फिक्स्ड विथ का ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पे डेलिमिटेड करने के बाद मैं जैसे ही नेक्स्ट करूँगा तो ये बोलता है कि जो भी आपने डेटा बनाया है वो इस तरीके से आएगा, यानी नेम वाला एक कॉलम है और डेजिग्नेशन वाला दूसरे कॉलम में।
मैं यहाँ से बैक करता हूँ। बैक करने के बाद फिक्स्ड विथ पे क्लिक करके मैं नेक्स्ट करता हूँ। तो यहाँ पे ये बताता है कि जो भी आपने डेटा बनाया वो पूरा का पूरा एक ही कॉलम में आएगा और इस तरीके से इनके बीच में गैप भी नहीं होगा। तो यहाँ से मैं बैक करके डेलिमिटेड पे क्लिक करता हूँ और नेक्स्ट करता हूँ। इसके बाद यहाँ पे मैं दोबारा इसके बाद मैं यहाँ पे फिनिश कर देता हूँ। फिनिश करने के बाद मुझे यहाँ से लोकेशन देनी है, जो कि मैंने यहाँ पे क्लिक किया और मैं जैसे ही ओके करता हूँ तो आप देख सकते हो कि जितना भी डेटा है वो यहाँ पे सारा का सारा शो हो रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, जो मेरी नोटपैड की फाइल है जिस पर मैंने ये डेटा बनाया था उसे ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे मैं डेस्कटॉप पे आके इस फाइल को ओपन करता हूँ और यहाँ पे मैं एक नाम और लिख लेता हूँ, शाहरुख। ये लिखने के बाद मैंने इन्हें कर दिया क्या, एम्प्लॉय, और इसे यहाँ से मैंने सेव कर दिया। सेव करने के बाद मैं यहाँ से इसे क्लोज़ करता हूँ और वापस आते हैं अपनी फाइल पे जो कि यह है। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ पे रिफ़्रेश पे आके रिफ़्रेश ऑल पे क्लिक करना है। लेकिन अगर मैं यहाँ रिफ़्रेश ऑल पे अभी क्लिक करता हूँ तो ये मेरे से बोलेगा कि आपको इस फाइल पे क्लिक करना पड़ेगा और आप जब इसे इंपोर्ट करोगे तो ये रिफ़्रेश होगा। लेकिन मैं चाहता हूँ यार मुझे इतना लंबा काम क्यों करना पड़े, तो इसके लिए आपको एक छोटा सा काम करना है और वो काम यह है कि आपको यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पे करना है क्लिक और यहाँ से ये prompt for file name on refresh, इससे क्लिक हटाना है। और अब आप जैसे ही ओके करोगे तो आपका डेटा जो है वो रिफ़्रेश हो जाएगा। आप चाहते हो कि आपका डेटा हर 60 मिनट में रिफ़्रेश हो तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो, और आप चाहते हो कि अगर फाइल ओपन करने के दौरान ही आपका डेटा जो है रिफ़्रेश हो जाए तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो। तो अभी मैं यहाँ से क्लिक हटा रहा हूँ नॉर्मली और सिर्फ ओके कर रहा हूँ। ओके करने के बाद मैं रिफ़्रेश पे आके रिफ़्रेश ऑल करता हूँ तो आप देखोगे जो डेटा मैंने एडिट किया था वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो इस तरीके से आप अपने नोटपैड या फिर वर्डपैड की फाइल को यहाँ पे इंपोर्ट करवा सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है फ्रॉम अदर सोर्स। तो दोस्तों यहाँ पे from SQL server, from analysis service, from OData, data feed, from XML, जिस चीज़ से भी आप अपने डेटा एक्सपोर्ट करवाना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करके आप अपनी फाइल को एक्सपोर्ट करवा सकते हो। इसके बाद यहाँ पे एग्जिस्टिंग कनेक्शन आता है। एग्जिस्टिंग कनेक्शन का मतलब होता है कि अगर आपने कोई फाइल यहाँ पे ओपन करी है तो ये सिर्फ उसका कनेक्शन शो करता है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, जैसे एक पुरानी फाइल अपनी ओपन कर लेता हूँ जो मेरी एक्सेस वाली थी। यहाँ पे क्लिक करके डेस्कटॉप पे आके एक्सेस वाली फाइल मैं यहाँ पे लेता हूँ और ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे सिंपल मैंने ओके किया तो यहाँ पे मेरी एक्सेस वाली फाइल आ गई। मैं दोबारा डेटा में जाता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एग्जिस्टिंग कनेक्शन पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये शो कर रहा है कि जो आपकी फाइल है वो डेटा टैब वाली यहाँ से कनेक्ट है। तो सिर्फ ये क्या करता है, कनेक्शन शो करता है कि आपकी कौन सी फाइल यहाँ पे ओपन है। यहाँ से मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है न्यू क्वेरी। न्यू क्वेरी पे क्लिक करके आप जो है अपना कोई भी डेटा जैसे एक्सेल का हुआ वो यहाँ पे क्या करवा सकते हो, इंपोर्ट करवा सकते हो। तो यहाँ पे मैं फ्रॉम वर्कबुक पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डेस्कटॉप पे आके ये जीत नाम से डेटा है, मैं इस पर क्लिक करके इंपोर्ट कर देता हूँ।
तो यहाँ पे इस तरीके से शीट्स आ रही हैं। शीट 1 आपको लेनी है, 2 लेनी है, 3 लेनी है। तो सिंपल शीट 1 लेनी है मुझे, मेरा डेटा शीट 1 पे है। इसके बाद मैं जैसे यहाँ लोड पे क्लिक करता हूँ तो लोड पे क्लिक होने के बाद जो भी डेटा होगा वो हमारा वो नेक्स्ट शीट पे आ जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे जो भी आपका डेटा है एक्सेल का दूसरी फाइल का वो आप इंपोर्ट करवा सकते हो। वापस हम डेटा में आते हैं। ये जो शो क्वेरी है ये शो करता है कि आपका डेटा कितनी रो में है। आप यहाँ पे हेडर हटा दीजिए, हेडर को काउंट नहीं करना है। हेडर को छोड़ के जितनी भी हमारी रोज़ हैं वो सारी की सारी यहाँ पे शो हो रही हैं। तो इस तरीके से ये चीज़ हमें शो होती है। मैं यहाँ से इसे क्लोज़ कर देता हूँ। क्लोज़ करने के बाद यहाँ पे ये फ्रॉम अ टेबल का ऑप्शन आता है। तो इस पर क्या करते हैं, फ्रॉम अ टेबल पे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और फ्रॉम अ टेबल पे क्लिक करते हैं। इसे पावर क्वेरी भी बोला जाता है। इतना करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शन शो होता है। अब इसमें क्या है कि जैसे कि मैंने यहाँ पे क्लिक किया इंग्लिश वाले पे और रिमूव कॉलम पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो ये पूरा का पूरा कॉलम जो है इंग्लिश वाला रिमूव हो जाएगा। यहाँ से अगर मैं इसे क्लोज कर देता हूँ यानी रिमूव कर देता हूँ तो ये नॉर्मल हो जाएगा। सेम एज यहाँ पे भी वही है, चूज़ कॉलम पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे भी जो कॉलम आपको रखना है यहाँ पे क्लिक करते हैं, ओके करते हैं, तो वो कॉलम आपके आएंगे जिस पे आपने राइट का साइन किया है। वापस आप इस पर क्लोज कर दो यानी उसे हटा दो ऑप्शन को, तो आपका डेटा नॉर्मल हो जाएगा। सेम चीज़ आप कीप रो और रिमूव रोज में भी कर सकते हो। यहाँ से मैं अभी इसे क्लोज कर देता हूँ। इसमें अभी के लिए दोस्तों इतना ही रखते हैं। यहाँ से मैं इसे डिस्कार्ड कर देता हूँ। डिस्कार्ड करने के बाद आप देख सकते हो हमारा नॉर्मल डेटा जो है वो आ चुका है। इसके बाद ये जो होता है रिसेंट सोर्स, इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे रिसेंट सोर्स पे तो ये बताता है कि लास्ट रिसेंटली जो भी आपकी फाइल कनेक्टेड है वो शो करता है। तो लास्ट मैंने ये वाला डेटा यानी जीत वाला डेटा ओपन किया था, तो यहाँ पे ये वो डेटा शो कर रहा है। तो ये भी सिंपल जैसे यहाँ पे एग्जिस्टिंग कनेक्शन है वैसे यहाँ पे क्या है रिसेंट सोर्स, तो यहाँ पे मैं इसे भी क्लोज कर देता हूँ। इसके बाद रिफ्रेश ऑल, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। कनेक्शंस, कनेक्शन में क्या होता है कि मैंने कौन सी फाइल ओपन करी थी, पहले मैंने डेटा टैब वाली शीट ओपन करी थी जो कि हमने MS access की फाइल ओपन करी थी, तो वो चीज़ यहाँ पे शो कर रहा है। यानी आप बोल सकते हो कनेक्शन हुआ, रिसेंट सोर्स हुआ है और एग्जिस्टिंग कनेक्शन, ये ऑलमोस्ट सेम ही होते हैं। अब आप यहाँ से इसमें ऐड और रिमूव करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। मैं अभी फ़िलहाल इसमें कुछ नहीं कर रहा हूँ, मैं सिंपली इस फाइल को क्लोज कर रहा हूँ। अब यहाँ पे आते हैं हम प्रॉपर्टीज़ में। प्रॉपर्टीज़ जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, तो इसमें भी मुझे बताने की कोई ज़रूरत है नहीं। शॉर्ट एंड फिल्टर का ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है, तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, नंबर लिख देता हूँ सिंपल। मैंने 1 से 10 तक यहाँ पे काउंटिंग लिखी। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, इसे लार्जेस्ट टू स्मॉल कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये लार्जेस्ट टू स्मॉल हो गया, और अगर मैं इसे करता हूँ स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट तो यहाँ से क्या हो जाएगा, स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट पे शो हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आता है शॉर्ट एंड फिल्टर। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, एक डेटा बना लेता हूँ पहले, एक अलग सा एक काम करता हूँ, यहीं मैं एक डेटा बना लेता हूँ सिंपल सा छोटा सा मैं डेटा बना लेता हूँ फटाफट।
रैंडमली मैं कुछ भी नंबर यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने डेटा बना लिया। अब मैं इतने डेटा को सेलेक्ट कर रहा हूँ, होम पे आता हूँ और होम पे आने के बाद कलर करता हूँ, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे दो कलर किए हैं, एक बैकग्राउंड में किया है और एक फॉन्ट में किया है। अब मुझे क्या करना है, बैकग्राउंड में एक कलर और करना है लेकिन आधे डेटा पे। तो यहाँ पे मान लो मैं ये ग्रीन कलर कर देता हूँ और यहाँ पे मैं फॉन्ट का कलर भी चेंज कर रहा हूँ, जो मैंने ये ब्लू कर दिया। आप चाहें तो किसी और का भी कलर चेंज कर सकते हो, लेकिन अभी मैं इतने का ही कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने इतने को सेलेक्ट किया, सॉरी पूरे डेटा को सेलेक्ट कर दिया, पूरे डेटा को सेलेक्ट किया, डेटा पे आते हैं और इसके बाद ऑप्शन मिलता है हमें शॉर्ट का। शॉर्ट पे आने के बाद यहाँ पे हम किस चीज़ के भी पे शॉर्ट करना चाहते हैं तो वो वैल्यू यहाँ पे हम ले सकते हैं। मैंने हिंदी लिया। अब वैल्यू तो ऑलरेडी हम ले चुके हैं, स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट और लार्जेस्ट टू स्मॉल। तो यहाँ पे मैं सेल कलर लेता हूँ और टॉप में मुझे कौन सा कलर चाहिए, ग्रीन, क्योंकि येलो तो ऑलरेडी है। और जैसे ही मैं ओके करूँगा तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो कलर है सेल का वो ग्रीन टॉप में शो हो चुका है। फिर यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और इसके बाद मैं लेता हूँ फॉन्ट कलर। फॉन्ट कलर कौन सा, रेड चाहिए मुझे टॉप में, तो रेड ऑलरेडी यहाँ पे। अब मैं जैसे ही ओके करता हूँ तो यहाँ पे रेड कलर टॉप में शो हो जाएगा। इसके बाद हम इस पर पहले अप्लाई कर देते हैं आइकन्स। तो यहाँ पे हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे आके आइकन्स अप्लाई कर देते हैं। Then फिर data tab में आते हैं, यहाँ पे शॉर्ट एंड फिल्टर का ऑप्शन है और इसके बाद हम लेते हैं सेल आइकन। तो सेल आइकन हिंदी में सबसे ऊपर कौन सा है, ये ग्रीन वाला। मुझे येलो चाहिए तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा येलो वाले आइकन पे और ओके करूँगा तो येलो का आइकन इस तरीके से टॉप में आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप शॉर्ट का यूज़ कर सकते हो। अब बात करते हैं यहाँ पे फिल्टर की। तो फिल्टर पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया। अब फिल्टर से क्या होता है, आप किसी भी डेटा को अपने अकॉर्डिंग शो और हाइड कर सकते हो। सपोज मैंने यहाँ पे नेम पे क्लिक किया और नेम पे क्लिक करने के बाद मुझे सिर्फ डेटा किसका देखना है, कमल का। तो कमल पे क्लिक करके मैं जैसे ही ओके करता हूँ तो यहाँ पे कमल का डेटा आ जाएगा। फिर मुझे क्या करना है, क्लियर करना है, तो यहाँ से मैं क्लियर करूँगा, सारा डेटा नॉर्मल हो जाएगा। दोबारा आप किसी का डेटा हाइड करना चाहते हो या मोर देन वन देखना चाहते हो तो जिनका भी देखना चाहते हो उस पर क्लिक करो, ओके कर दो, आपको सिर्फ उन्हीं दो पर्सन का डेटा शो होगा। तो मैं यहाँ से इसे क्लियर कर देता हूँ और फिल्टर भी हटा देता हूँ। इसके बाद बात करते हैं हम एडवांस फिल्टर की। तो एडवांस फिल्टर के लिए क्या करते हैं हम, मैं यहाँ पे ये जो हेडिंग है इसकी ये कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। Then इसके बाद मुझे क्या करना है, मान लीजिए मैं यहाँ पे आर लिखता हूँ, यानी आर नाम से जितने भी यहाँ पे कैंडिडेट हों, ठीक है, उन सभी का डेटा मुझे यहाँ पे शो हो जाए। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके लिए मुझे यहाँ पे एडवांस पे आना है। एडवांस पे सबसे पहले लिस्ट रेंज, तो लिस्ट रेंज हमारी ये हो गई। इसके बाद क्राइटेरिया, क्राइटेरिया यानी क्या चीज़ हम फाइंड कर रहे हैं, यहाँ पे फाइंड कर रहे हैं, तो ये हमारा क्राइटेरिया हो जाएगा। और मैं जैसे ही यहाँ पे करता हूँ कॉपी, तो आप देखोगे कि जितने भी आर वाले बंदे हैं, यानी जिनका नाम आर से शुरू हुआ है, तो वो यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप एडवांस फिल्टर का भी यूज़ कर सकते हो।
अभी मैं कंट्रोल Z करके इसे नॉर्मल कर देता हूँ, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ जो है टेक्स्ट टू कॉलम। तो दोस्तों अगर आप अपने टेक्स्ट को कॉलम में कन्वर्ट करना चाहते हो तो ये उस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है। मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले यहाँ से सेलेक्ट करके होम पे आके क्लियर पे आके ये फॉर्मेटिंग इसकी रिमूव कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे ये टेक्स्ट टू कॉलम का जो ऑप्शन है मैं यहाँ पे इसे सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद टेक्स्ट टू कॉलम पे आता हूँ। डेलिमिटेड और फिक्स्ड विथ ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ जब मैंने यहाँ पे फ्रॉम टेक्स्ट आपको पढ़ाया था, तो ये आप ऑलरेडी कर लीजिएगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी ये बता दिया है। मैं ऐसे इसे क्लोज कर रहा हूँ। क्लोज करने के बाद आता है फ्लैश फिल का ऑप्शन। तो फ्लैश फिल के लिए यहाँ पे मैं लिखता हूँ संडे और मंडे, ये लिखा मैंने, इन दोनों को पकड़ा और यहाँ से ड्रैग किया। अब यहाँ से मैंने यहाँ तक लिख लिया और सिर्फ मैं चाहता हूँ कि मेरे स्टार्टिंग के दो कैरेक्टर यानी SU वो ही शो हो पूरे डेटा में। तो यहाँ पे मैं ऐसे लिखूंगा, लिखने के बाद इस तरीके से बीच में से पकड़ के ड्रैग किया और जैसे ही आप फ्लैश फिल पे करोगे क्लिक तो ये सारा का सारा डेटा जो है यानी स्टार्टिंग के दो कैरेक्टर जो हैं वो सारे के सारे यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो फ्लैश फिल की मदद से 2, 3, 4, 5 जितने भी कैरेक्टर आप अपने डेटा के शो करवाना चाहते हो वो करवा सकते हो। इसके बाद आता है रिमूव डुप्लीकेट। रिमूव डुप्लीकेट में मैंने यहाँ पे नंबर लिखे 10 तक काउंटिंग लिख लेते हैं सपोज हम। तो यहाँ पे मैंने 10 तक काउंटिंग लिखी और मैं कुछ नंबर रिपीट कर रहा हूँ, जैसे 2 किया, 8 किया, ये मैंने रिपीट किया। इसके बाद मैं इन्हें सेलेक्ट करता हूँ और रिमूव डुप्लीकेट पे आके मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ और ओके करूँगा तो आप देखोगे कि जो भी नंबर डुप्लीकेट थे वो सारे के सारे यहाँ से रिमूव हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप डुप्लीकेट वैल्यू को रिमूव कर सकते हो। इसके बाद बात करते हैं डेटा वैलिडेशन की। तो डेटा वैलिडेशन के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं ऑप्शन क्या है। तो इस पहले ऑप्शन पे हमें आना है, क्लिक करते हैं और यहाँ पे आके होल वैल्यू का नंबर दिया है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मैंने ये रेंज सेलेक्ट करी, ठीक है, और डेटा वैलिडेशन पे आके पहले पे हमें करना है क्लिक। यहाँ पे आने के बाद हमें होल नंबर पे करना है क्लिक और यहाँ पे बिटवीन यानी कितने से कितने नंबर के बीच में आप होल नंबर शो करवाना चाहते हो। मैंने बोला 1 से लेके सिर्फ 5 तक और ओके कर दिया, यानी इतने एरिया में आप सिर्फ 1 से 5 तक की वैल्यू टाइप कर सकते हो। जैसे मैंने लिखा 1 2 3 4 5 और अब मैं जैसे 6 लिखूंगा तो ये टाइप होगा, लेकिन अब मैं जैसे एंटर करूंगा तो ये इसे एरर शो कर देगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे ये वैल्यू जो है बता रहा है कि ये वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती है। तो यहाँ पे सिर्फ कितनी वैल्यू आएंगी, 1 से 5 तक की। और अगर आपको इसे रिमूव करना है तो सेलेक्ट कीजिए, डेटा वैलिडेशन में आइए और डेटा वैलिडेशन में आके यहाँ से आप इसे क्लियर ऑल कर दीजिए और ओके कर दीजिए। अब आप यहाँ पे 6 7 8 कितनी भी वैल्यू टाइप कर सकते हैं जैसा कि मैं कर रहा हूँ। ओके, यहाँ से मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। फिर मैं सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ डेटा वैलिडेशन पे, पहले वाले पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे आते हैं डेसिमल वैल्यू यानी जो पॉइंट्स में वैल्यू आती है, यहाँ पे क्लिक किया मैंने बोला 5.0 से लेके 6.5 तक की वैल्यू सिर्फ यहाँ पे शो हो, और मैं ओके करता हूँ। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ 5.0, ठीक है, 2.5 लिख रहा हूँ तो यहाँ पे क्या शो हो रहा है, एरर, यानी ये वैल्यू यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करेगी। तो इसे मैं हटाता हूँ और वापस इसे सेलेक्ट करके डेटा वैलिडेशन पे आके यहाँ से इसे मैं क्लियर कर लेता हूँ। ओके, अब आप यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकते हो, जैसे मैंने लिखा 8.3 सॉरी 6, तो वो भी यहाँ पे टाइप हो जाएगा। इसे मैं रिमूव करता हूँ। दोबारा मैंने ये सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद डेटा वैलिडेशन पे आते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन है लिस्ट का, ठीक है, डेट का, टाइम का, टेक्स्ट लेंथ का और कस्टम का। तो यहाँ पे मैं जो मेन मेन चीज़ है वो आपको बता देता हूँ, बाकी छोटे मोटे हैं आप कर लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे डेट आप कर लीजिएगा, जो भी डेट मेंशन करोगे यहाँ पे स्टार्टिंग की डेट और एंड की डेट, तो उसी के बीच की डेट आएगी, बाकी उसके अलावा कोई डेट नहीं आएगी। इसके अलावा टाइम, स्टार्ट टाइम और एंड टाइम जो भी आप मेंशन करोगे वो आएगा। इसके बाद टेक्स्ट लेंथ, टेक्स्ट लेंथ मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे क्लिक किया मैंने बोला मिनिमम 4 कैरेक्टर होने चाहिए और मैक्सिमम कितने हो, 8, इससे ज़्यादा किसी भी टेक्स्ट की लेंथ ना हो। तो यहाँ पे क्लिक किया। अब मैं यहाँ पे नाम लिखता हूँ जीत, मेरा नाम टाइप हो गया, मैंने लिखा जीतू, ये टाइप हो गया। अब मैंने यहाँ पे लिखा है एक नाम, जैसे मैंने लिखा पुष्पेंद्र, तो यहाँ पे क्या हो गया, 8 कैरेक्टर से ज़्यादा होगा। यहाँ पे अब मैं जैसे एंटर करूँगा तो ये एरर शो कर देगा, ठीक है। तो इसे भी रिमूव करना है, यहाँ से सेलेक्ट किया, डेटा वैलिडेशन पे आए, यस किया, क्लियर ऑल और ओके। अब आप कुछ भी यहाँ पे टाइप कर सकते हो। इसके बाद मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, लास्ट जो है एक लिस्ट का ऑप्शन है वो बता देता हूँ, वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पे मैंने ये सेलेक्ट किया, डेटा वैलिडेशन पे आए, क्लिक किया और यहाँ पे ले लेते हैं हम लिस्ट, तो यह है लिस्ट। अब दोस्तों इसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग डेटा फिल करवा सकते हैं। दोस्तों ये जो मैंने पहला सिलेक्शन लिया है, पहला सिलेक्शन इसलिए लिया कि मैं इस जगह अप्लाई करना चाहता हूँ, और यह है सोर्स। सोर्स यानी क्या चीज़ अप्लाई करना चाहते हो, मैंने बोला मैं यही चीज़ अप्लाई करना चाहता हूँ। और अब मैं जैसे ही ओके करूँगा तो यहाँ पे इस तरीके से ये जो है डेटा वैलिडेशन अप्लाई हो जाएगा। तो पहले पे तो मैं नेम ही चाहता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके मैं चाहता हूँ शनि की जगह कुछ और आ जाए, तो मुझे टाइप करने की ज़रूरत नहीं है, जो भी सोर्स हमने सेलेक्ट करी है वो सारा डेटा इस लिस्ट में आ जाएगा। अब मैं जैसे ही जीत पे क्लिक करता हूँ तो वो नाम आ जाएगा यहाँ पे। फिर यहाँ पे आके मैं करता हूँ कमल, तो कमल आ जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है डेटा वैलिडेशन का यूज़ कर सकते हो। यहाँ से अब मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करने के बाद डेटा वैलिडेशन पे आता हूँ, क्लियर ऑल करके यहाँ पे मैं ओके कर देता हूँ। तो यहाँ से ये डेटा वैलिडेशन रिमूव हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं कंसोलिडेट की। इसके लिए मैं यहाँ पे एक नई शीट ले लेता हूँ। नई शीट लेने के बाद मुझे क्या करना है, कंसोलिडेट के लिए यहाँ से एक काम करते हैं, पीछे शीट पे आ जाते हैं। यहाँ पे डेटा पहले से बना हुआ है, मैं यहाँ पे इसे डिलीट करता हूँ और यहाँ पे करता हूँ मैं टोटल। टोटल करने के बाद कंसोलिडेट पे आते हैं और यहाँ पे सम है और यहाँ पे रेंज में हमें रेफरेंस में क्या करना है, सबसे पहले ये वैल्यू सेलेक्ट करनी है, फिर ऐड करना है, फिर सेकंड वैल्यू, फिर ऐड किया और फिर थर्ड वैल्यू। और अब मैं जैसे ही यहाँ पे ओके करता हूँ तो तीनों जो ये है हमारे हिंदी, इंग्लिश और मैथ, इन तीनों का टोटल जो है वो हमें यहाँ पे शो हो जाएगा। ऐसे ही अगर आपको क्या निकालना है, एवरेज, तो इसके लिए आपको क्या करना है, कंसोलिडेट पे क्लिक करना है। यहाँ पे सम की जगह कर देना है इस बार एवरेज। यहाँ पे बहुत सारे हैं, मैक्सिमम, मिनिमम, प्रोडक्ट, जो भी आप करना चाहो वो आप यहाँ से निकाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पे एवरेज पे किया क्लिक। आपको सिर्फ क्या करना है, स्टार्टिंग वाले पे सिलेक्शन ये किया मैंने, क्योंकि बाकी डेटा ऑलरेडी आपके पास है। और आप जैसे ही करोगे इस बार ओके, तो इन सब का जो एवरेज है वो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप कंसोलिडेट का यूज़ कर सकते हो और डेटा फाइंड कर सकते हो और उनकी वैल्यू को फाइंड कर सकते हो। इसके बाद बात करते हैं रिलेशनशिप की। तो रिलेशनशिप के लिए मैं यहाँ पे एक नई शीट पे आ जाता हूँ और डेटा बना लेता हूँ। डेटा क्या बनाता हूँ, आईडी नंबर लिखा मैंने यहाँ पे 1 2 3 4 5 और इसके बाद लिखा मैंने A B C D E और F, ठीक है। सॉरी, एक काम करते हैं, थोड़ी सी गलती हो गई, इसे यहाँ करते हैं, इसे डिलीट करते हैं और यहाँ पे लिख लेते हैं नेम, नेम, ठीक है। Then यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे कर लेते हैं कोर्स, ठीक है। कोर्स में क्या कर लेते हैं, A1 B1 C1 D1 और E1, ठीक है। अब इन्हें थोड़ा सा सेट कर लेते हैं सेंटर में, ठीक है। अब एक और शीट लेनी है और मैं इसमें से क्या करता हूँ, इतना डेटा कॉपी करता हूँ पहले, और शीट 4 पे आके यहाँ पे मैंने प्रेस किया कंट्रोल we और ये सारा का सारा डेटा यहाँ पे आ गया। अब मैंने कॉलम कोर्स वाला सेलेक्ट किया, इसे डिलीट करके मैं यहाँ क्या कर देता हूँ, फीस स्मॉल में करते हैं इसे भी, क्योंकि सब स्मॉल में लिखा है हमने। पहले की फ़ीस 15,000, दूसरे की 12,000, तीसरे की 13,000, चौथे की 8,000 और पाँचवें की 5,000। कुछ भी मेंशन कर दीजिए, मैंने कुछ भी मेंशन कर दिया है वैसे। अब इन्हें अप्लाई करने के लिए क्या करना है, रिलेशनशिप का यूज़ करने के लिए आपको क्या करना है, इन्हें सेलेक्ट करना है। यहाँ पे एक को मैं पाइवट टेबल में करता हूँ कन्वर्ट, और यहाँ पे ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है, add this data to model data, इस पर क्लिक करने के बाद ओके ज़रूर करना है। इतना करना है आपको, और इतना करने के बाद शीट 3 जो है, यानी जो हमारा दूसरा डेटा था, एक तो हमारा ये वाला डेटा है जी, सॉरी शीट 4 का डेटा यहाँ पे, यानी दोनों डेटा को, एक डेटा को पाइवट टेबल में कन्वर्ट करना है और दूसरे को करना है टेबल में कन्वर्ट। तो यहाँ पे टेबल पे कन्वर्ट करके मैंने ओके कर दिया। अब मैंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि ये जो हमारी शीट 3 है इसका डेटा पाइवट टेबल पे आ गया यहाँ पे इस तरीके से। तो यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक रेंज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर इस तरीके से क्लिक करना है और जो आपकी दूसरी शीट थी यानी ये टेबल 3 ये ले ली मैंने यहाँ पे, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि जो नेम है हमारे, ठीक है, यानी जो हमारी पहली शीट थी उस पर नेम के हिसाब से मैं क्या देखना चाहता हूँ, फ़ीस। तो मैं फ़ीस पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ये फ़ीस अभी क्या आ रही है, गलत आ रही है ना, उल्टी सीधी, सही नहीं आ रही है। मैं चाहता हूँ कि ये फ़ीस जो है बिल्कुल सही आ जाए। तो यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हो रिलेशनशिप, या फिर आप क्या कर सकते हो, डेटा पे जाना है आपको और रिलेशनशिप पे क्लिक करना है।
और ऑटो डिटेक्ट पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो आप देखोगे कि ऑटोमेटिक जो भी इनका रिलेशनशिप था वो बिल्ड हो चुका है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ए की जो फी है यहाँ पे दिखा रहा है, बी की भी सही दिखा रहा है, सी की भी सही दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप किसी भी दो शीट के बीच में रिलेशनशिप जो है वो क्रिएट कर सकते हो और डेटा जो है वो करेक्ट शो करवा सकते हो। मैं यहाँ से इसे क्लोज कर देता हूँ। Then इसके बाद डेटा में आ जाते हैं और नेक्स्ट ऑप्शन क्या है, what if analysis. तो मैं क्या करता हूँ, शीट 3 पे आ जाता हूँ और what if analysis में हमें तीन ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहले है सिनेरियो मैनेजर। तो दोस्तों सिनेरियो मैनेजर का ऑप्शन यूज़ होता है सिनेरियो चेंज करने के लिए। जैसे मैंने लिखा रेट, मान लीजिए कोई प्रोडक्ट है उसका रेट है 45 रुपये, ठीक है। वेट कितना है उसका, WEIGHT, wait है 55 किलो, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करते हैं कि ये होगा कितने का, तो मैंने यहाँ इक्वल टू करके इसे सेलेक्ट किया, मल्टीप्लाई करके ये किया और एंटर किया। अभी ये इतना दिखा रहा है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, ये सेलेक्ट करता हूँ, सॉरी ये वैल्यू सेलेक्ट करता हूँ, what if analysis में आता हूँ, सिनेरियो मैनेजर पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। और यहाँ से मैं करता हूँ ऐड। ऐड करने के बाद यहाँ पे कुछ भी दे दो, मान लो मैंने लिख दिया ये मेरी संडे की सेल थी, जो मैंने संडे को सेल करी, इतना रेट था और इतना वेट था, ओके किया तो इसका अमाउंट इतना रहा, ठीक है, ओके कर दिया और मैंने यहाँ से इसे क्लोज कर दिया। अब मान लो कि मैं यहाँ से चेंज कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पे कर दिया 35, तो ऑटोमेटिक इसका रेट चेंज हो गया। जाहिर सी बात है जब कम बिका है तो उसका प्राइस भी कम ही हो जाएगा हमारे रेवेन्यू का। तो अब मैं देखना चाहता हूँ कि मेरा पहले कितना था, तो हमें what if analysis में आना है, सिनेरियो मैनेजर पे क्लिक करके जो संडे वाला था जो हमने बनाया था, मैंने सिनेरियो जो बनाया था उस पर सिर्फ शो पे क्लिक करना है। ऑटोमेटिक जितना भी आपका वेट था और अमाउंट था वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो सिनेरियो मैनेजर का यूज़ सिर्फ सिनेरियो चेंज करने के लिए किया जाता है। इसके बाद आता है गोल सीक का ऑप्शन। दोस्तों गोल सीक का ऑप्शन इसलिए होता है कि अगर हम अपनी वैल्यू को चेंज करके उसमें कुछ ऐड करवाना चाहें तो वो कैसे करेंगे, इसे एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, बता देता हूँ मैं। मैंने यहाँ पे लिखा 4, यहाँ पे लिखा 5, ठीक है। और यहाँ पे मैंने क्या लिखा, मैंने लिखा इक्वल टू 4 + 5 कितना होता है, 9 होता है, ठीक है। मैं चाहता हूँ ये जो मेरा 9 है ये कितना हो जाए, 10 हो जाए। तो यहाँ पे मैं गोल सीक पे आता हूँ, ठीक है, ये सेलेक्ट है सेल, टू वैल्यू, यहाँ पे मुझे क्या लेना है, कौन सी वैल्यू चेंज करनी है मुझे करनी है ये वाली वैल्यू चेंज, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बाय चेंजिंग सेल में क्लिक करके ये ले लेता हूँ और यहाँ पे टू वैल्यू यानी करना कितना है, मैंने बोला 10, और अब मैं जैसे ही ओके करूँगा तो आप देखोगे कि यहाँ पे ये वैल्यू 10 हो जाएगी। तो इस तरीके से आप जो है अपनी वैल्यू को चेंज कर सकते हो। इसके बाद इसमें लास्ट ऑप्शन आता है डेटा टेबल। तो डेटा टेबल की मदद से आप टेबल क्रिएट कर सकते हो। अब करोगे कैसे, यहाँ पे मैंने लिखा 1, एंटर किया और यहाँ पे भी लिखा 1। और अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इक्वल टू करना है और यहाँ पे 1 मल्टीप्लाई 1 एंटर किया। इतना करने का 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ये लिखा और यहाँ पे आप जितना लिखना चाहो 2 3 4 5 6 इतना लिखा। इतना को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे आना है what if analysis में और डेटा टेबल पे हमें करना है क्लिक। और यहाँ पे क्या करना है, इस वाले में पहली वैल्यू ले लो, चाहे ये चाहे ये, कोई भी। मैंने यहाँ ये लिया और जैसे ही ओके करोगे तो पूरा का पूरा जो टेबल है जितना आपने लिखा है वो सारा का सारा यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे डेटा टेबल का यूज़ कर सकते हो। अब इसके बाद आता है ग्रुप का यूज़। तो ग्रुप के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे जैसे कि मैंने क्या किया, ये जो है हमारे, मैंने इन तीनों को सेलेक्ट किया, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैं ग्रुप पे आके ग्रुप पे क्लिक करता हूँ। तो हमें ग्रुप क्या करनी है, रो ग्रुप करनी है। तो मैं जैसे ही ओके करता हूँ तो ये जो मेरी तीन रो है ये ग्रुप हो चुकी हैं। यानी अगर मैं माइनस पे क्लिक करूँगा तो ये पूरी की पूरी रो जो है वो हाइड हो जाएंगी और अगर मैं दोबारा यहाँ पे प्लस पे क्लिक करूँगा तो ये जो मेरी रो है वो शो हो जाएंगी। मुझे इन्हें अनग्रुप करना है तो यहाँ पे मैं क्लिक करके अनग्रुप पे क्लिक कर दूंगा तो ये अनग्रुप हो जाएंगी। रो मैंने ग्रुप करवाई थी, दो रो को ही मैं अनग्रुप करवाता हूँ। ओके किया तो अब आप देख सकते हो कि ये यहाँ पे अनग्रुप हो चुकी हैं। अगर आप कॉलम ग्रुप या अनग्रुप करवाना चाहते हो तो उसके लिए भी सेम सिनेरियो है, जिसकी मदद से आप अपने कॉलम या रो को ग्रुप या अनग्रुप करवा सकते हो। तो दोस्तों ये था आपका data tab. I hope data tab से रिलेटेड सभी ऑप्शन आपको क्लियर हो। अगर आपके दिमाग में कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर मेंशन करें। साथ ही हमें सोशल मीडिया पे भी ज़रूर फॉलो करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.